ईडी ने पेपर लीक घोटाला मामले में Congress के प्रदेश अध्यक्ष Govind Singh Dotasara और Congress में शामिल हुए निर्दलीय विधायक OM Prakash Hoodla के आवास सहित कई ठिकानों पर छापेमारी की। ईडी की इस छापेमारी के बाद से राजस्थान से लेकर दिल्ली तक की सियासत गर्मा गई है। चुनाव के ठीक पहले प्रदेश अध्यक्ष के पेपर लीक मामले में फंसने से Congress के लिए मुश्किलें खड़ी हो गई हैं। ईडी ने पेपर लीक मामले में कई जगह छापे मारे और कार्रवाई को अंजाम दिया। दूसरी तरफ ईडी ने निर्दलीय विधायक OM Prakash Hoodla के आवास पर भी छापे मारे। हुडला को हाल ही में Congress में महुआ से प्रत्याशी बनाया गया। हुडला ने गहलोत सरकार को बचाने में मदद की थी। हुडला पर पहली बार ईडी ने रेड डाली। सियासी जानकारों का कहना है कि सूत्रों की माने तो Congress में शामिल होने के बाद से ही हुडला ईडी की रडार पर थे। वहीं पेपर लीक केस को लेकर बीजेपी के सांसद किरोड़ीलाल लगातार इसे उठाते रहे। Govind Singh Dotasara और उनके परिवार पर दिल्ली और राजस्थान में ईडी की टीम एक्शन ले रही है। जानकारी के अनुसार ईडी की टीम Govind Singh Dotasara सहित उनके रिश्तेदारों के घर भी पहुंची। RPSC paper leak case में प्रवर्तन निदेशालय ने पहली बार पीसीसी चीफ के घर पर छापा मारा। दिल्ली और जयपुर की ईडी की टीम के साथ साथ मौके पर केंद्रीय सुरक्षा बल के अधिकारी भी मौजूद रहे। Congress ने अपने कैंडिडेट लिस्ट में Govind Singh Dotasara को सीकर जिले की लक्ष्मणगढ़ सीट से चुनावी मैदान में उतारा है। इससे पहले ईडी ने सीकर के Kalam Coaching पर छापे मारे थे। Kalam Coaching Congress के बड़े नेता की है। ईडी को छापेमारी के दौरान कई अहम सबूत मिले। Kalam Coaching संचालिका आरपीएस अधिकारी की पत्नी है। मोबाइल से ईडी को कुछ अहम सबूत मिले हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि ईडी ने उन्हें सबूतों के आधार पर पीसीसी चीफ Govind Singh Dotasara के आवास पर छापे मारे। इस कार्रवाई को लोग वरिष्ठ और कद्दावर Congress नेता से जोड़कर भी देख रहे हैं। चर्चा है कि Kalam Coaching में Govind Singh Dotasara के निकटवर्ती परिजन भी हिस्सेदार बताए जा रहे हैं। पिछले दिनों आरएएस भर्ती में हुए घोटाले के मद्देनजर भी ईडी की इस रेड को जोड़कर देखा जा रहा है। Kalam Coaching का नाम विधानसभा में भी उठ चुका है। एक साथ कई सिलेक्शंस आरएएस भर्ती परीक्षा में देने के कारण ये कोचिंग पहले भी चर्चा में आ चुकी है। ईडी की इस कार्रवाई को लेकर अभी तक कोई खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन माना यह भी जा रहा है कि बीजेपी सांसद डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा ने पिछले दिनों ईडी को जो शिकायत दी थी और कुछ कोचिंग वालों ने ईडी को जो जानकारी दी, उसी के आधार पर छापे मारे गए हैं। विधायक OM Prakash Hoodla के भाई पर 26 जुलाई 2022 को एक छात्र को फर्जी परीक्षार्थी बनाकर परीक्षा दिलाने का आरोप है। पुलिस ने इस संबंध में उनके भाई को भी गिरफ्तार किया था। Bureau report, news of India.